Hallelujah, praise the Lord. प्रभु yeshu masih में मेरे सब बहन बहन को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है जीवित परमेश्वर के जीवित हजूरी में। आज हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। आज का ये सामर्थ्य वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखे गए हैं और हमारा ये विश्वास है कि ये पवित्र वचन आपके जीवन में एक बड़ी आशीष को लेकर आएगा। तो पूरे विश्वास के साथ पवित्र वचन को पूरा सुने। आज का सामर्थ्य वचन, हमारा परमेश्वर अद्भुत है। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन निर्गमन तेरह अध्याय उसके सत्रह वचन में लिखा है, जब फिरौन ने लोगों को जाने की आज्ञा दे दी, तब यदि फलिश्तियों के देश में होकर जो मार्ग जाता है वह छोटा था, तो भी परमेश्वर ये सोचकर उनको उस मार्ग से नहीं ले गया कि कहीं ऐसा ना हो कि जब ये लोग लड़ाई देखें तब पछताकर मिस्र को लौट जाएं। मेरे प्रियो, जब आप बाइबल को पढ़ते हो तो वचन में लिखा है कि हमारा परमेश्वर अद्भुत है, वह सर्वशक्तिमान परमेश्वर है, वह सामर्थी परमेश्वर है। और जब आप प्रभु में आने के बाद वचन को नहीं समझते तो शैतान आपके जीवन में अटैक करता है। जब एक सिपाही की फौज में भर्ती होती है और उसको ट्रेनिंग दी जाती है और उसे बताया जाता है कि चाहे तेरे सामने सौ लोग हो और तुम दस लोग हो तो भी तुम्हें उनसे लड़ना पड़ेगा, और अगर वो सिपाही मना कर दे तो उस पर कार्रवाई हो सकती है। मेरे प्रियो, वचन में लिखा है कि जो मिस्र से कनान तक रास्ता जाता था वह थोड़े ही समय का था, लेकिन परमेश्वर जानबूझकर उनको लंबे रास्ते से लेकर गया ताकि उनको चक्कर खिलाए। ये चक्कर किसने डाला? क्या शैतान ने? नहीं, बल्कि वह चक्कर परमेश्वर ने डाला था और परमेश्वर ने उन सब के मन के ऊपर अपना कब्जा किया, क्योंकि परमेश्वर जानता था कि अगर मैं ये आशीष इनको अभी दे दूं तो इनके मन से फिरौन का डर कभी नहीं निकलेगा। ये कनान में पहुंचकर भी इस डर में रहेंगे कि फिरौन हमें फिर से आकर ना ले जाए। और जब समुद्र उनके सामने था और फिरौन की सेना पीछे थी, तो परमेश्वर ने समुद्र से रास्ता बनाकर उन्हें निकाला और फिरौन की सेना को पानी में खत्म कर दिया, और इस तरह परमेश्वर ने उनके मन से डर को निकाला। हर एक व्यक्ति की गवाही अलग है। अमेरिका में एक चर्च थी और वह टेंट चर्च थी और वह चर्च बढ़ती ही जा रही थी, और जब वह चर्च के लिए जगह देखने के लिए जाते थे उनका हमेशा नुकसान हो जाता था, लेकिन परमेश्वर उनकी चर्च को बढ़ाता गया और अब वह दुनिया की सबसे बड़ी चर्च है। और परमेश्वर की यही मर्जी थी कि वो टेंट में चर्च को लगाए। दुनिया की सभी आशीषें आपके लिए हैं।
लेकिन परमेश्वर आपको वो कभी आशीष नहीं देगा जिसके कारण आपका नुकसान हो। आप अपने बच्चे को गाड़ी तब तक नहीं देते जब तक उसको चलानी ना आ जाए। इसी तरह परमेश्वर है, वो कभी भी आपका नुकसान नहीं चाहता। मेरे प्रियो, जब आप मसीही जीवन में चलते हैं तो आपने अपने जीवन में ये फैसला करना है कि आपने पवित्रताई में चलना है, प्रार्थना में चलना है, उपवास में चलना है और इसके बाद आपके जीवन में जो कुछ भी होता है वह स्वर्गीय होता है और परमेश्वर आपको आशीषित करता है। आमीन। प्रार्थना। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ और प्रार्थना करती हूँ कि मैं तेरे वचनों पर चलती हुई, तेरे चुने हुए लोगों का आदर करते हुए तेरे कामों को करूँ। परमेश्वर, आप मुझ पर अनुग्रह करें। प्रभु yeshu masih के सामर्थी नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के इस सामर्थी वचन के पढ़े और सुने जाने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की।